Hello everyone, welcome to your channel Basics of Computer Science. आज हम क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे साइंस का, क्लास है 10th। Okay, सो 9th question है, a battery of 9 volt is connected in series with resistors of 0.2 ohm, 0.3 ohm, 0.4 ohm, 0.5 ohm and 12 ohm respectively. How much current would flow through the 12 Ohm resistor? Okay, अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है how much current would flow through the 12 ohm resistor, यानी आपसे पूछा गया है कि ये जो 12 Ω resistor है यहाँ से कितना करंट फ्लो कर रहा है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले मैं आपको डायग्राम बनाता हूँ, फिर ये मैं कॉन्सेप्ट बताता हूँ कि यहाँ पे क्या करना है। ओके, सो यहाँ पे हम ले लेते हैं 5 रजिस्टर, फिर हम सर्किट बना लेते हैं। ठीक है, ये बैटरी है, ये स्विच, ये एमीटर। ओके, अब इनकी वैल्यूज दे देते हैं हम। ये हमारे पास 9 वोल्ट की बैटरी दी गई है इस कनेक्शन में, और जितने भी ये वैल्यूज दी गई है यहाँ पे वो सारी मैंने यहाँ पे लिख दी है। ठीक है, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे ये जितने भी रजिस्टर है ये सारे सीरीज में कनेक्टेड है। ठीक है, और हमसे पूछ रहा है कि जो 12 Ω resistor है, ये वाला रजिस्टर, ओके, सपोज R5 है या 5 रजिस्टर है, इसमें कितना करंट जो वो फ्लो कर रहा है। ठीक है, तो देखिए ये जो लाइन लिखी गई है ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए लिखी गई है, क्योंकि जब भी कोई रेजिस्टेंस या रजिस्टर जो है सीरीज में कनेक्ट होते हैं तो उनमें करंट की जो अमाउंट है वो इक्वल होती है। ठीक है, चाहे आपसे 0.3 Ω रजिस्टर में पूछते कि यहाँ से कितना करंट फ्लो हो रहा है, या फिर आपसे पूछते कि जो 0.5 Ω रजिस्टर है यहाँ से करंट कितना फ्लो हो रहा है, तो वो सारे के सारे करंट की वैल्यू जो है वो सेम आएगी, क्योंकि ये सारे रजिस्टर जो है वो सीरीज में कनेक्टेड हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो 12 Ω रजिस्टर लिखा गया है ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए लिखा गया है। आप इस पूरे सर्किट में किसी भी रजिस्टर पे जब करंट फाइंड आउट करोगे तो उसकी वैल्यू जो है वो सेम आएगी। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो सिंपली देखिए, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको ओम्स लॉ पता है, जो होता है V is equal to IR, और यहाँ से हमें करंट फाइंड आउट करना है। सो करंट आ जाएगा हमारे पास I is equal to V dividing by R। अब क्योंकि यहाँ पे R लिखा हुआ है और R जो है हमारे पास 5 वैल्यूज है हमारे पास अलग अलग, ठीक है, series में कनेक्टेड है, तो हम क्या करेंगे, इन सबको प्लस कर देंगे, series में हम प्लस करते हैं, ठीक है। सो देखिए इन सबको जब हम प्लस करेंगे तो हमारे पास जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मतलब series में जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो आएगी हमारे पास 13.4 Ω, ठीक है। तो सिंपली हमें वैल्यूज को पुट करना है। सो I आ जाएगा हमारे पास 9 डिवाइडिंग बाई 13.4, ओके। इसको थोड़ा रीअरेंज करके हम लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे पॉइंट लिखा हुआ है ना, तो मैंने पहले भी बताया कि जब नीचे वाले मतलब जो आपका डिनोमिनेटर होता है वहाँ पे अगर पॉइंट आए तो वो वाली जो जीरो है वो ऊपर चली जाती है, ठीक है। तो ध्यान से देखना भी मैंने किया क्या हुआ, बिल्कुल आराम से समझना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये पॉइंट वाली जीरो ऊपर चली जाएगी तो हमारे पास आएगा 90 डिवाइडिंग बाई 134। इतना क्लियर है? ध्यान से देखना, मैंने एक ही लाइन में कर दी है, मतलब ज़्यादा लाइनें नहीं बनाई, एक ही लाइन में की है, इसलिए मेरे को थोड़ा आराम से समझाना पड़ेगा। फिर से देखिए यहाँ पे ये पॉइंट यानी ये जो डिवाइडिंग बाई 10 था ये ऊपर चला गया, तो यहाँ पे हमारे पास बनेगा 90 डिवाइडिंग बाई 134, ठीक है। तो अब देखिए ये 134 जो है वो ज़्यादा है और 90 जो है वो कम आ रहा था, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ज़ीरो लगाया, ठीक है। ज़ीरो लगाया मतलब यहाँ स्टार्टिंग में मेरे पास क्या आ जाता है, डेसिमल आ जाता है, है ना। बट मैंने सिंपली क्या किया हुआ कि इसको मल्टीप्लाई 1/10 कर दिया, चाहे मैं डेसिमल लगा दूँ या मैं मल्टीप्लाई 1/10, जैसा आपको ठीक लगे आप वैसा कर सकते हो, ठीक है। सो मैंने क्या किया हुआ यहाँ पे फिलहाल 1 डिवाइडिंग बाई 10 लिखा है और यहाँ पे अगर 10 से डिवाइड कर रहा हूँ तो यहाँ पे 10 से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, सो इसलिए यहाँ पे ये 900 आ रहा है, ठीक है। सो 134 को जब हम 6 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है 804, ठीक है। सो ये कैंसिल हो गया और हमारे पास ये 6 आ गया, ठीक है। अब हम जब माइनस करेंगे 900 माइनस 804 तो हमारे पास 96 आता है और यहाँ पे मुझे ज़ीरो लगानी पड़ेगी क्योंकि फिर से कम है, ओके। यहाँ पे ज़ीरो लगाई तो यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा मेरे को, डेसिमल लगाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे ज़ीरो आ गई। अब हम इसको 7 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आता है 938, ओके, जो कि इससे कम ही आ रहा है, तो हमारे पास कितना आ गया, 6.7 आ गया। और क्योंकि या तो मैं यहाँ स्टार्टिंग में पॉइंट लगा देता, बट यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई 1/10 किया हुआ है ना, तो इसका मतलब कि इस 1/10 को जब हम हटाएंगे तो ये जो डेसिमल का पॉइंट है वो इधर चला जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जो हमारे करंट की वैल्यू है वो आ रही है 0.67 एम्पियर। ओके, यहाँ पे तो ये जो करंट है चाहे वो यहाँ से फ्लो करे, इस रजिस्टर से, इससे, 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 कहीं से भी फ्लो क्यों ना करे, इसकी वैल्यू जो है वो 0.67 एम्पियर ही होगी, ठीक है। अभी इसको हम हिंदी में करेंगे, वैसे हिंदी और इंग्लिश में कोई फ़र्क है नहीं, ज़्यादा कुछ लिखा नहीं है इसमें, जस्ट ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन हिंदी में इस तरह से दिया गया होगा आपको। ओके, सो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये सर्किट बना लेते हैं। हिंदी में आपको पता है, थोड़ा मैं फास्ट करता हूँ क्योंकि एक बार आपने कर लिया होता है, जस्ट आपने चेक ही करना होता है, ठीक है। तो ये सर्किट बना दिया, ये रजिस्टर की वैल्यूज़ है, क्योंकि ये सारे रजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड हैं, ठीक है, इसलिए करंट चाहे किसी भी रजिस्टर से फ्लो क्यों ना करे, आपका जो करंट की वैल्यू है वो सेम ही आएगी। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि जो 12 Ω रजिस्टर है यहाँ से कितना करंट जो है वो फ्लो कर रहा है, यानी पूरे सर्किट में किसी भी रजिस्टर से जो करंट फ्लो हो रहा है वो 12 वोल्ट से फ्लो होगा। Okay, so according to Ohm law V is equal to I R, और यहाँ से I आ जाएगा V dividing by R। Okay, so R जो है यहाँ पे सीरीज में कनेक्टेड है, और सीरीज में जब कनेक्टेड होते हैं रजिस्टर तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने के लिए हम सिंपली उन सारे रजिस्टर की जो वैल्यू है यानी रेजिस्टेंस उनको प्लस कर देते हैं। प्लस करने के बाद हमारे पास आ रहा है 13.4 Ω, ठीक है। सिंपली वैल्यूज को पुट करना है, इसको रीअरेंज करके हमने इस तरह से लिख दिया है, और आपको मैंने बता ही दिया अभी कि 900 कैसे आया। ओके, और मल्टीप्लाई 1/10, तो फिर हम 6 से डिवाइड करेंगे इसको, तो हमारे पास माइनस करके आ जाएगा 96, फिर हम डेसिमल लगाएंगे, यहाँ पे 0 लगा देंगे, फिर 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 938 आ रहा है। ओके, फिर ये कम आ गया। सो यहाँ पे जो करंट फ्लो कर रहा है वो कर रहा है 0.67 एम्पियर पूरे सर्किट में, चाहे कोई भी रजिस्टर क्यों ना हो, ठीक है। सो यही है आपका 9th question. I hope आपको सब क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching. Video में मेहनत लग रही है आपको तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, और मैं इसी तरह की वीडियोज़ जो वो लाता रहता हूँ, आप अपने रिलेटिव फ्रेंड्स के साथ सबके साथ शेयर करें। Once again thank you very much guys.